नारे कौम को जगह जरूर देते हैं, मगर नारों से आजादी नहीं मिलती। ये संवाद है 1973 में आई सोमदत्त स्टारर अमर शहीद Bhagat Singh का, जिसमें Bhagat Singh अपने साथियों से ये बात कहते हैं कि किस प्रकार इस नारे को जन जन तक लेकर जाना हमें जाना है ताकि लोग इसका औचित्य समझें और एक क्रांतिकारी आंदोलन से उनका जुड़ाव हो सके। और उसके लिए वे योजना बनाते हैं BOMB Kand की, जिससे कि लोगों का ध्यान आकर्षित हो उनकी तरफ और तब वे इस नारे का औचित्य लोगों तक पहुंचा सकें, क्योंकि उन्हें बार बार कई तरह से प्रताड़ित किया जा रहा था क्रांतिकारी की जगह आतंकवादी घोषित करके। और एक क्रांतिकारी विचार को स्थापित करने के लिए भारतीय संदर्भों में Bhagat Singh ने कड़ी मशक्कत करी। जब हम सेशन कोर्ट के बयानों को गौर से सुनते हैं तो उसमें भी वे इस बात को साफ साफ रखते हैं कि निचली अदालत में हमसे पूछा गया था कि आखिर क्रांति का मतलब क्या है, और वो पूरा मतलब स्पष्ट करते हैं और भारतीय संदर्भों में उसे वे किस तरह से लेते हैं ये भी वे बताते हैं। Bhagat Singh के राजनीतिक दस्तावेज के चौथे खंड में जैसा कि हम उनके जेल में हुए राजनीतिक संघर्ष के ऊपर जान रहे हैं, समझ रहे हैं, उसी कड़ी में आज जो पत्र है वह इस बात को और ज्यादा स्पष्ट तरीके से रखता है। तो चलिए मेरे साथ आज के पत्र की तरफ बढ़ते हैं। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, शालिनी बोल रही हूं। जय भीम, हूल जोहार। आज के पत्र का विषय है संपादक मॉडर्न रिव्यू के नाम पत्र। एक छोटा सा सिनॉप्सिस है जिसे Chaman Lal जी ने यहाँ पर रखा है। एक छोटी सी व्याख्या समझ लीजिए जिसमें वे ये बता रहे हैं कि आखिर इस पत्र को लिखने की जरूरत क्यों पड़ी। तो वही मैं पहले पढ़ रही हूं, छोटी सी व्याख्या। Bhagat Singh ने अपने विचार स्पष्ट रूप से भारतीय जनता के सामने रखे। उनके विचार में क्रांति की तलवार विचारों की धार से ही तेज होती है। ये विचारधारात्मक क्रांतिकारी हालात के लिए संघर्ष कर रहे थे। अपने विचारों पर हुए सभी वारों का उन्होंने तर्कपूर्ण उत्तर दिया। यह वार अंग्रेजी सरकार की ओर से किए गए या देशी नेताओं की ओर से अखबारों में। तो बार बार वे क्रांति क्या है और एक क्रांतिकारी आंदोलन से उनका क्या मतलब है भारतीय संदर्भों में, भारतीय राजनीतिक संदर्भों में, वे उसको एक्सप्लेन करते रहे कई जगहों से, क्योंकि वे विचार को भारतीय राजनीतिक संदर्भों में स्थापित करवाना चाहते थे और उसके लिए वे जानते थे कि उन्हें कड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी। भारतीय जन जो शीर्षस्थ नेताओं के गिरफ्त में है, उन्हें जगाना किस तरह है, ये वे अच्छी तरह जानते थे।
शहीद यतीन्द्र नाथ दास तिरसठ दिन की भूख हड़ताल के बाद शहीद हुए। मॉडर्न रिव्यू के संपादक रामानंद चट्टोपाध्याय ने उनकी शहादत के बारे में भारतीय जनता द्वारा शहीद के प्रति किए गए सम्मान और उनके इनकलाब जिंदाबाद के नारे की आलोचना की। Bhagat Singh और बी के दत्त ने मॉडर्न रिव्यू के संपादक को उनके उस संपादकीय का निम्नलिखित उत्तर दिया था। कहा, एक तरफ युवा वर्ग जो है वो देश के ऊपर अपने आप को कुर्बान कर रहा था और वहीं शीर्षस्थ नेता, देशज नेता और अखबार सरकार के साथ मिलकर उन लोगों के शहीदी को आलोचनात्मक रूप में प्रस्तुत कर रहे थे, जिससे यकीनन Bhagat Singh को और उनके क्रांतिकारी साथियों को बहुत तकलीफ हुई होगी, ऐसा मैं कल्पना कर सकती हूं। तो अब मैं जो पत्र लिखा था मॉडर्न रिव्यू के संपादक को वो पढ़ रही हूं, ध्यान दीजिए। इंकलाब जिंदाबाद क्या है? श्री संपादक जी, मॉडर्न रिव्यू, आपने अपने सम्मानित पत्र के दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस के अंक में एक टिप्पणी इंकलाब जिंदाबाद शीर्षक से लिखी थी और इस नारे को निरर्थक ठहराने की चेष्टा की थी। आप सरीखे परिपक्व विचारक तथा अनुभवी और यशस्वी संपादक की रचना में दोष निकालना तथा उसका प्रतिवाद करना, जिसे प्रत्येक भारतीय सम्मान की दृष्टि से देखता है, हमारे लिए एक बड़ी धृष्टता होगी। तो यहाँ पर बहुत हंसते हंसते हुए आलोचना का जवाब ही नहीं दे रहे, बल्कि व्यंगात्मक शैली से अपनी बात भी कह रहे हैं, खिल्ली उड़ा रहे हैं कि आप इतने परिपक्व हैं, तरह तरह के विचारों को अखबारों में छापने का काम करते हैं, उनका संपादन करते हैं और तब भी आप इसे ढंग से समझ नहीं पा रहे हैं। ये बहुत कष्टकारी स्थिति है। तो भी इस प्रश्न का उत्तर देना हम अपना कर्तव्य समझते हैं कि इस नारे से हमारा क्या अभिप्राय है। यह आवश्यक है क्योंकि इस देश में इस समय इस नारे को सब लोगों तक पहुंचाने का कार्य हमारे जिम्मे आया है। इस नारे की रचना हमने नहीं की है। यही नारा रूस की क्रांतिकारी आंदोलन में प्रयोग किया गया है। प्रसिद्ध समाजवादी लेखक अप्टन सिंक्लेयर ने अपने उपन्यासों बॉस्टन और आइल में यही नारा कुछ अराजकतावादी क्रांतिकारी पत्रों के मुख से प्रयोग कराया है, जिसका अर्थ, इसका अर्थ क्या है? तो बहुत अच्छी बात कह रहे हैं, किसी भी चीज का क्रेडिट वे नहीं लेते थे गलत तरीके से, ये उनका बड़प्पन था। क्योंकि यहाँ पर तो वरना मेरिट के नाम पर आज तक कभी कोई सुई भी नहीं बनाई, लेकिन भारत विश्व गुरु होने का दम्भ भरता है किस बात पर ये मुझे नहीं मालूम। आ, सिर्फ मेरिट के दम पर, और वो मेरिट क्या है और कौन तय करता है, कैसे तय होती है, ये भी हम जानते हैं। उसके ऊपर इस पत्र में चर्चा करना बेमानी है। लेकिन हाँ, Bhagat Singh का बड़प्पन इससे जरूर झलकता है।
इसका यह अर्थ कदापि नहीं है कि सशस्त्र क्रांति सदैव जारी रहे और कोई भी व्यवस्था अल्प समय के लिए भी स्थायी न रह सके। दूसरे शब्दों में देश और समाज में अराजकता फैली रहे। अराजकता क्या है इसका भी वह पहले पत्रों में, लेखों में उल्लेख कर चुके हैं कि अराजकता को गलत तरीके से सरकारों और अखबारों द्वारा प्रचारित किया गया है। असल में अराजकता है क्या, ये भी वे स्पष्ट करते हैं और वे अपनी स्थिति भी स्पष्ट करते हैं कि क्रांतिकारी बदलाव समाज में लाने के लिए सत्ता से ज्यादा समाज को वे इंपॉर्टेंस देते हैं कि यदि समाज अपने अधिकारों के लिए जागरूक हो जाएगा तो जो सत्तारूढ़ लोग हैं वे अपने आप सुनियोजित तरीके से कार्य करेंगे समाज के लिए। तो इसलिए उनका जो सारा मोटिव था क्रांतिकारी आंदोलन को जन आंदोलन के रूप में परिवर्तित करना था। दीर्घकाल से प्रयोग किए जाने वाले इस नारे को एक ऐसी विशेष भावना प्राप्त हो चुकी है जो संभव है भाषा के नियमों एवं कोश के आधार पर इसके शब्दों से उचित तर्क सम्मत रूप से सिद्ध न हो पाए, परंतु इसके साथ ही इस नारे से उन विचारों को पृथक नहीं किया जा सकता जो इसके साथ जुड़े हुए हैं। ऐसे समस्त नारे एक ऐसे स्वीकृत अर्थ के घोतक हैं जो एक सीमा तक उसमें उत्पन्न हो गए हैं तथा एक सीमा तक उसमें निहित हैं। तो अगेन वो अपनी बात कह रहे हैं कि आज इनको गलत तरीकों से लिया जा रहा है, लेकिन असल में इसके अंदर की जो भावना है, कोमल भावनाएं, उससे पृथक करके नारों को नहीं देखा जा सकता। उदाहरण के लिए हम यतीन्द्र नाथ जिंदाबाद का नारा लगाते हैं। इससे हमारा तात्पर्य यह है कि उसके जीवन के महान आदर्शों तथा उस अथक उत्साह को सदा सदा के लिए बनाए रखें जिसने इस महानतम बलिदानी को उस आदर्श के लिए अकथनीय कष्ट झेलने एवं असीम बलिदान करने की प्रेरणा दी। यह नारा लगाने से हमारी ये लालसा प्रकट होती है कि हम भी अपने आदर्शों के लिए अचूक उत्साह को अपनाएं। यही वह भावना है जिससे, जिसकी हम प्रशंसा करते हैं। इस प्रकार हमें इनकलाब शब्द का अर्थ भी कोरे शाब्दिक रूप में नहीं लेना चाहिए। इस शब्द को उचित एवं अनुचित प्रयोग करने वाले लोगों के हितों के आधार पर इसके साथ विभिन्न अर्थों एवं विभिन्न विशेषताएं जोड़कर जोड़ी जाती हैं। क्रांतिकारी की दृष्टि में यह एक पवित्र वाक्य है। हमने इस बात को ट्रिब्यूनल के सम्मुख अपने वक्तव्य में स्पष्ट करने का प्रयास किया था। तो आ, मैंने पहले ही कहा कि जो अदालती कार्रवाई थी और जो विशेष ट्रिब्यूनल की स्थापना थी, उन सब जगहों पर बार बार और लगातार वे क्रांतिकारी आंदोलन की और अपने नारों की, इंकलाब की व्याख्या करते हैं, लेकिन फिर भी लोग बार बार उसे तोड़ मरोड़ कर जनता के सामने पेश करते हैं जिससे ये नारे जनता में प्रचलित ना हो सकें। और बार बार Bhagat Singh तर्क सम्मत तर्कों से उनकी बातों को काटते चलते हैं।
इस वाक्य में क्रांति शब्द का अर्थ प्रगति के लिए परिवर्तन की भावना एवं आकांक्षा है। तो क्लियर थॉट रखते हैं कि इसका मतलब सत्ता पलट देना या फ्रांस की क्रांति जैसी क्रांति करना नहीं है, बल्कि इसका मतलब है जनता को सजग करना अपने अधिकारों के लिए। क्योंकि समाज जब सजग हो जाता है, एक बहुत अच्छी बात जो Bhagat Singh ने करी, हम लोग भी जो करते हैं अमूमन क्या करते हैं, सरकारों से सवाल करते हैं, और सरकारें क्योंकि व्यवस्था उनके पास है, सारे अखबार उनके हैं, न्यूज चैनल्स उनके हैं, व्यवस्था में पुलिस महकमे उनके हैं, सब कुछ नीचे से ऊपर तक सब कुछ उनके हाथों की कठपुतलियाँ हैं, यहाँ तक कि न्यायालय तक भी। तब ऐसे में यदि आप सरकारों से सवाल करते हैं तो सरकार जो भी उसका उत्तर देंगी वे सभी न्यायालयों की तरफ से, अखबारों की तरफ से, न्यूज चैनल्स की तरफ से और आला अधिकारियों की तरफ से सही साबित कर दिए जाएँगे। लेकिन यदि यही सवालों को लेकर आप जनता के बीच में जाते हैं, जनता को एजुकेट करते हैं, तब एक सामाजिक क्रांति से आप उसे जोड़ सकते हैं। वही Bhagat Singh ने भी किया। सरकार पे आक्षेप करने की बजाय जनता के बीच जाकर जनता को आंदोलन से जोड़ा उन्होंने। कौन से आंदोलन से? क्रांतिकारी आंदोलन से। ये अलग बात है कि Bhagat Singh के जाने के बाद उसे गांधी ने ओवरटेक कर लिया और अब हम उसे Bhagat Singh के नाम से नहीं, गांधी द्वारा किए गए आंदोलन के जरिए जानते हैं। ऐसा नहीं है कि जो गांधी ने किया उनका कंट्रीब्यूशन कम था, लेकिन उसके पीछे की भावना यदि देखें तब आप समझेंगे इसे। इस वाक्य में क्रांति शब्द का अर्थ प्रगति के लिए परिवर्तन की भावना एवं आकांक्षा है। लोग साधारणतया जीवन की परंपरागत दिशाओं के साथ दश, सॉरी दशाओं के साथ चिपक जाते हैं और परिवर्तन के विचार मात्र से ही कांपने लगते हैं। यही एक अकर्मण्यता की भावना है जिसके साथ पर क्रांतिकारी भावना जागृत करने की आवश्यकता है। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि अकर्मण्यता का वातावरण निर्मित हो जाता है और रूढ़िवादी शक्तियाँ मानव समाज को कुमार्ग पर ले जाती हैं। रूढ़िवादी शक्तियाँ, और हमारे यहाँ पर ये रूढ़िवादी शक्तियाँ सांप्रदायिक भी हैं, रूढ़िवादी होने के साथ साथ सांप्रदायिकतावादी भी हैं, तो ये ज्यादा खतरनाक है। ये परिस्थितियाँ मानव समाज की उन्नति में गतिरोध का कारण बन जाती हैं। क्रांति की इस भावना से मनुष्य जाति की आत्मा स्थायी तौर पर ओत-प्रोत रहनी चाहिए, जिससे कि रूढ़िवादी शक्तियाँ मानव समाज की प्रगति की दौड़ में बाधा डालने के लिए संगठित न हो सकें। यह आवश्यक है कि पुरानी व्यवस्था सदैव न रहे और वह नई व्यवस्था के लिए स्थान रिक्त करती रहे, जिससे कि एक आदर्श व्यवस्था संसार को बिगड़ने से रोक सके।
यह है हमारा अभिप्राय, इसको हृदय में रखकर हम इनकलाब जिंदाबाद का नारा ऊंचा करते हैं। Bhagat Singh बी के दत्त, 22 दिसंबर 1929। तो अपनी विचारों को वह तर्क सम्मत तरीके से रखते हैं कि क्रांति का मतलब खून खराबा नहीं है, क्रांति का मतलब है अमूल चूक परिवर्तन सामाजिक व्यवस्था में। जो भी सत्तारूढ़ लोग हैं वे जनता के लिए काम करने चाहिए। एक समन्वय की भावना इसमें होनी चाहिए, समानता की भावना इसमें होनी चाहिए, न कि पूंजीवादी और मजदूर तबके के बीच में गैप लगातार बढ़ता ही चला जाए। तो आगे जो इनके प्रौढ़ चिंतन में जब हम पढ़ेंगे तो बहुत सी बातें हैं जो Bhagat Singh क्लेरिफाई करते हैं वहां पर। और Bhagat Singh इनकलाब को लेकर कितना ज्यादा सोचते हैं ये इस बात से भी पता चलता है। इस कदर वाकिफ है मेरी कलम मेरे जज्बातों से, अगर मैं इश्क भी लिखना चाहूं तो इनकलाब लिख जाता हूं। तो ये है उनका इनकलाबी विचार जो जिनका एक्सप्लेनेशन वे देते हैं और किस हद तक वे क्रांतिकारी बदलाव चाहते थे व्यवस्था में, ये भी स्पष्ट होता है। इसी के साथ आज का ये एपिसोड समाप्त होता है और जो विचार मैंने आप लोगों के बीच में छोड़े हैं उनका मंथन जरूर कीजिएगा, क्योंकि वही वे विचार हैं जिसके चलते सामाजिक तौर पर व्यवस्था को बदला जा सकता है। अदरवाइज जैसे चल रहा है एक ढर्रे पर वो तो चल ही रहा है और आगे भी ऐसे ही चलेगा। चलिए अगले एपिसोड में आपसे फिर भेंट होगी, तब तक आज्ञा दीजिए, धन्यवाद।